ॐ नमः शिवाय।
इस साल पितृपक्ष 17 सितंबर से शुरू होने जा रहा है और इनका समापन 2 अक्टूबर दिन बुधवार को होगा। पितृपक्ष पर चंद्र ग्रहण का साया कई साल बाद लगने जा रहा है। ज्योतिष गणना के अनुसार पितृपक्ष में चंद्र ग्रहण का साया बहुत ही अशुभ माना जा रहा है, जो कि कुछ राशियों के लिए बहुत ही कष्टकारी माना जा रहा है। चंद्र ग्रहण 18 सितंबर को सुबह छः बजकर बारह मिनट से लेकर सुबह दस बजकर सत्रह मिनट तक रहने वाला है। यह चंद्र ग्रहण मीन राशि में लगेगा। आइए अब जान लेते हैं कि कहां-कहां दिखेगा ये चंद्र ग्रहण। भारत में यह चंद्र ग्रहण दृश्यमान नहीं होगा, बल्कि यह चंद्र ग्रहण दक्षिणी अमेरिका, पश्चिमी अफ्रीका, हिंद महासागर, अटलांटिक महासागर की कुछ जगहों पर दिखाई देगा। तो आइए जानते हैं कि पितृपक्ष में पड़ने वाले चंद्रग्रहण के साय से किन राशियों को सावधान रहना होगा। पितृपक्ष में चंद्रग्रहण का साया मेष वालों के लिए कष्टकारी माना जा रहा है। मेष वालों के लिए ये समय परेशानी बढ़ाने वाला माना जा रहा है। इस समय मानसिक चिंता बढ़ सकती है। दूसरे नंबर पर है कर्क। पितृपक्ष में चंद्रग्रहण का साया कर्क वालों के लिए भी अशुभ माना जा रहा है। इस समय कर्क वालों की अकारण चिंता में बढ़ोतरी हो सकती है। मन से लालच को दूर रखना होगा। मकर वालों के लिए यह अशुभ साया बहुत खतरनाक माना जा रहा है। कहीं भी निवेश करने से बचें, कोई बड़ा फैसला लेने से भी परहेज करें। वाहन चलाते समय व्यक्ति को सावधानी बरतने की ज़रूरत है। ज्योतिषियों की माने तो सूर्य ग्रहण के दौरान सूतक 12 घंटे पहले लगता है, वहीं चंद्र ग्रहण के दौरान सूतक 9 घंटे पहले लगता है। इस दौरान शुभ कार्य करने की मनाही होती है। साल का आखिरी चंद्र ग्रहण 18 सितंबर को लगने वाला है और अंतिम सूर्य ग्रहण 2 अक्टूबर को लगेगा। पूर्णिमा तिथि पर ग्रहण लगता है। वैदिक पंचांग के अनुसार 18 सितंबर को भाद्रपद पूर्णिमा है। इससे एक दिन पूर्व भाद्रपद पूर्णिमा का व्रत रखा जाएगा। 18 सितंबर को चंद्र ग्रहण लगेगा। इस दिन साल का आखिरी चंद्र ग्रहण लगने वाला है। पृथ्वी और चंद्रमा के मध्य सूर्य की उपस्थिति होने के चलते चंद्र ग्रहण पड़ता है। इस समय पृथ्वी लोक पर राहु केतु का प्रभाव बढ़ जाता है। इसके लिए शास्त्रों में ग्रहण के दौरान शुभ कार्य करने की मनाही है।
अनदेखी करने से व्यक्ति पर विपरीत प्रभाव पड़ता है। अब आइए जानते हैं कि चंद्र ग्रहण के दौरान क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। आइए अब जान लेते हैं कि क्या भारत में यह ग्रहण मान्य होगा, क्या इसका सूतक मान्य होगा या नहीं। ज्योतिषों की माने तो वर्ष का दूसरा चंद्र ग्रहण 18 सितंबर को लगने वाला है। 18 सितंबर को चंद्र ग्रहण भारतीय समय अनुसार सुबह छः बजकर बारह मिनट पर शुरू होगा और सुबह दस बजकर सत्रह मिनट पर समाप्त होगा। भारत में चंद्र ग्रहण दिखाई नहीं देगा, इसके लिए सूतक मान्य नहीं होगा। हालांकि ग्रहण के समय इन चीज़ों से ज़रूर परहेज करें। वहीं ग्रहण के बाद स्नान ध्यान करें। इसके बाद विधि विधान से भगवान विष्णु की पूजा करें। इसके बाद अपनी आर्थिक स्थिति के अनुसार दान करें। चंद्र ग्रहण के दौरान पूजा पाठ न करें और न ही देवी देवताओं की प्रतिमा को स्पर्श करें। शास्त्रों में ग्रहण के दौरान भगवान की प्रतिमाओं को स्पर्श करने की मनाही है। इस समय देवी देवताओं के नामों का मंत्र उच्चारण करें। ज्योतिषों की माने तो चंद्र ग्रहण के दौरान पृथ्वी पर राहु का प्रभाव बढ़ जाता है। इसके लिए ग्रहण के समय भूल कर भी खाना न पकाएं। इस समय भोजन करने की भी मनाही होती है, अतः ग्रहण के समय खान पान से परहेज करें। बीमार व्यक्ति, बच्चे और गर्भवती महिलाओं को आवश्यकता पड़ने पर खाने की अनुमति है। ग्रहण के समय सोना भी नहीं चाहिए, इसके लिए चंद्र ग्रहण के समय न सोएं। ऐसा करने से सेहत पर बुरा असर पड़ता है। चंद्र ग्रहण के दौरान नुकीली चीज़ों का प्रयोग ना करें। इस समय कैंची, चाकू और सुई आदि चीज़ों से परहेज करें। इसके साथ ही ग्रहण के समय शमशान एवं नकारात्मक चीज़ों पर जाने से परहेज करें। आइए अब जानते हैं कि इस समय यानी कि जब ग्रहण लगा होता है तो हमें क्या करना चाहिए। चंद्र ग्रहण के दौरान इस समय भगवान विष्णु के नामों का मंत्र जप करें। इसके साथ ही मृत्युंजय मंत्र का जप करें। ऐसा करने से जातक पर भगवान विष्णु की कृपा बरसती है। ग्रहण के बाद स्नान ध्यान करें। घर में गंगा जल का छिड़काव कर शुद्ध करें। इसके बाद विधि विधान से भगवान विष्णु या महादेव की पूजा करें। ग्रहण के बाद स्नान ध्यान और पूजा पाठ से निवृत्त होकर आर्थिक स्थिति के अनुसार दान करें। आप साबुत अनाज का दान भी कर सकते हैं। आशा करती हूँ वीडियो की जानकारी आपको पसंद आई होगी। ऐसे ही कई सारी जानकारियाँ पूजा पाठ व्रत त्यौहार से जुड़ी हुई लेने के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें ताकि उनको भी ग्रहण के बारे में जानकारी हो। वीडियो को देखने के लिए आपने अपना कीमती समय निकाला, इसके लिए तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।